मसकार दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे रास्तिफल धाम यूटूब चनल में दोस्तों आपके जीवनकाल में यह 13 मार्च से बहुत ही अदभुत चमतकार दिखने को मिलेंगे और बहुत ही एसी रुके हुए कार हैं उनमें गती आने वाले हैं जी हाँ दोस्तों आपको बता दें कि यह समय आपकी ग्रहों में कुछ एसी सुविस्ति बन रही है जिसका सीधा आसर आपके जीवनकाल पर पढ़ने वाले हैं और दोस्तों कुछ ऐसी घटनाएं होने वाले हैं, कुछ ऐसी चमतकार होंगें जिससे आपकी जीवन ही बदल जाएगी और माता लक्षमी के आसिरवात से आपके घर के माहोल में और परिवारिक के जीवन में कुछ एसे बदलाव होने लगेंगें, कुछ एसे चमतकार होंगें, जिनने दोस्तों आप जानकर खुस हो जाएंगें और दोस्तों साथ ही साथ बता दे कि यह समय माता लक्षमि के आशिर्वात से आपको किस छेटर में इस समय आब कार्व करेंगे वहाँ से आपको आच्छी सफलता के साथ-साथ आच्छी काम्याबी हांत लगने वाले हैं तो दोस्तों इस वीडियो को जो भी देख रहे हैं तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिशना करें और दोस्तों आपको कीन चीजों से फाइदा होगा और कीन चीजों से साफधा रहना होगा आपकी लव लाइब कैसे रहेगी? केरिया, बिजनस और बैपार के सा रहने वाला है और स्वास्ते की महतपुन जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका सुबरंग और सुबरंग क्या है? दोस्तों वीडियो के अंत में हम आपको इग उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बहतर बना शके दोस्तों आपका भी रासी तूला है तो इस वीडियो को बिलकुल भी मिशना करें और इसे अंत तक जड़ूर देखें वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेश्ट है अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिपेकेशन बेल को दबा दें जिससे समय समय पर हमारे नी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच शके तो चली दोस्तों बात करते हैं कि माता लक्षमी के आसिरवात से कौन से बड़े-बड़े बदलाव होने वाले हैं कौन से बड़े-बड़े चमतकार होने वाले हैं दोस्तों आप व्यस्तित दिनचारिया रखने से काम करने के तरीकों में सुधार हो सकता है आप अपने बोधिक छमता के बल पर कुछ ऐसे सकारत्मों परिनाम हासिल करेंगे जिससे समंधियों के वीच और परिवार में मान शम्मान बढ़ेगा अपने किसी विशे से कार को पूरा करने में घनिष्ट मिस्त्रों का सहयुग आवस लें निष्टी आपको सफलता मिलेगी तथा आर्थी इस्ती में भी सुधार आएगा समाजी कतिविदियों में भी उचित योगदान रहने से मान सम्मान बढ़ेगा दोस्तों इसमें गिरिसिती आपकी महतेपुन योजनाओ को क्रियामिन करने की उर्जा परदान कर रही है दोस्तों अपनी छमताओं और उर्जा का भरपूर उप्योग करें कोई परिवारी मामला हल हो शकता है बच्चों की तरब से भी कुई सुखत समाचार मिलेगा परिवारी समस्या हल होने से घर का माहौल भी सुखत और पोजिटिव हो जाएगा कुछ दिनों से चलरी काम के अधिकता से राहत पाने के लिए अराम और मनरंजन में समय बेतित करें घर परिवार के पड़ती भी आपका योगदान बना रहेगा दोस्तों संतान को कोई उपलवदी मिलने से घर परिवार में उत्सब का माहौल रहेगा दोस्तों तरह मनरंजन में बहतरिन समय बेतित होगा आप अपनी योगता दोरा कुछ महत्वपूर निर निर लेंगे जो की फाइदे मन भी सावित होंगे दोस्तों माता रानी की किरपा से घर के आंतरी व्यस्ता में सुधार समंधी को योजना बन रही है वास्तु समन नियमों का अवस्व पर्योग करें आपका कोई भी काम प्लानिंग से करना और सकार्त में सोच रखना आपको नई दिशा देंगे दोस्तों इसमें गिरिशती आपके पक्ष में बहत्रिन बनी हुई है इनका उचित सम्मान करें आप अपनी बोदिमता द्वरा घर तता व्यवसार समन्दी समस्या को सुलजाने में समक्स रखेंगे वित्यार्थियों को भी सिक्षा समन्जित उजित परनाम हासिल होंगे दोस्तों आप इन चीजों से साबधान रहें किसे नजदी की समन्दों से परिवारी मामलों को लेकर कहा सुनी हो सकती है दुसरों की बातों में ना आये क्योंकि इसका असर परिवार की व्यस्ता पर भी पढ़ेगा इसमें किसी भी तरह के आवाजाई को भी अस्तगित ही रखें आयों के साथ उची तालमिल बना कर रखने से आपसी प्रेम बढ़ेगा किसे भी तरह के गैर कारणी काम से दूर ही रहें औरना आप भी मुसीवत में फंस सकते हैं इसका नकातमग परभाव आपकी कारे छमता पर भी पढ़ेगा दूसरों की बातों में ना आकर अपने मन के आवाज को प्रात्मिकता दें आपकी आधरात्मा आपको उची द्रास्ते में बढ़ने की प्रेना देगी लापारवई की बज़े से कोई कार गलित हो सकता है जिसका नकातमग असर आपके उपर भी पढ़ेगा दूसरों ध्यान रखें कि आपके किसी सक और वहम की वज़े से किसी समंदी के साथ कहा सुनी इस्तिती बन सकती है बेटर होगा कि दूसरों के मामल में खुद को अलग ही रखें अनधा इसका नकातमग असर आपकी परिवारिक जीवन पर भी पढ़ सकता है और विती मामलों को लेकर किसी नजदी की व्यक्ति से वहस किस्ति बनने की आसंका है छोटी छोटी बातों की वज़े से दुखी होना ठीक नहीं है दूसरों आपके व्यावसा के छेतर में आप बहुत अधिक महनत और प्रियास करेंगे और जिसके उचित परनाम भी मिलेंगे इसके साथ कारे परनाली में कुछ बदला भी लाने की जोरत है नोकरी पेशा लोग को फाइनन समिंदी गत्ति विदियों में बहुत साबधानी रखने की जोरत है दोस्तों आपके वेबसाइट छेतर में आप बहुत अधिक महनत और प्रियास करेंगे और जिसके उचित परनाम भी मिलेंगे इसके साथ कारे परनाली में कुछ बदला भी लाने की जोरत है नोकरी पेशालोग फाइनन समिंदी गत्ति विदियों में बहुत असाबधानी रखें दोस्तों अपने वेबसाइट समपर्शुत्रों को और अधिक महजबूत करने में ध्यान दें क्योंकि उनके दोरा उचित का ओडर मिलने का भी संभावना बन रही है हलाकि वेबसाइट गत्ति विदियों आज कुछ धीमी भी रहेगी दोस्तों अपने वेबसाइट समपर्शुत्रों को और अधिक महजबूत करने में ध्यान दें क्योंकि उनके दोरा उचित का ओडर मिलने की संभावना बन रही है तमान बिजनेस पर ध्यान दें नए काम की योजना क्रियामिद हो सकती है लेकिन जादा फायदे की उमीद न रखें आने वाले दिनों में इसके अच्छे नतीजे मिलेंगे कर्मचारों की गत्ति विदियों पर नजर रखना जरूरी है अधिकतर कारफोन और इंटरनेट के माध्यम से ही संपन होते जाएंगे वेबसाइक गत्यविदियां सुचारूरुप से चलती रहेगी इस समें रियल स्टेट से जुड़ी हुए काम में बहत्रिन सफलता मिलने की संभावना है ओफिस में उच अधिकारियों के साथ उची तालमेल बना कर रखें दोस्तों आप परिवारी वेबसाइक कर रहे हैं तो आपके प्रयासों से बहत्रिन परनाम मिलने वाले हैं इस समय वेक्तिगत कारें को अस्तगीर रखकर अपने कारे में ही ध्यान दें कोई भी मुश्किल आने पर जिवन साथी का परिवारी नजरिया आपका सहयोग करेगा नुकरी पैसा लोगों के स्थान परिवर्तन के योग बन रही हैं दोस्तों किसी भी कार में ज़्यादा सोच विचार करने से परसित्रिया हाथ से निकल भी सकता है दोस्तों वेबसाइक कारियों में जिवन साथी के नेनने को परत्मिकता दें क्योंकि दोस्तों जिवन साथी एक लक्षमी के रूप में होती है दोस्तों कहते हैं कोई भी तरिकी करने का एक औरत का हाथ होती है दोस्तों आपके लव लाइक के बारे में बात करें तो आज किसी बहुत ही पुराने मित्र से मुलकात होगी तथा सुखनामा यादों का दोरा बना रहेगा जिवन साथी को भी अपने प्रेम का इजहार करते रहेंगे दामपद जिवन और प्रेम समंदों दोनों में अनुकुलता बनाये रखने के लिए इन्हें कुछ समय देना जरूरी है इसे आपसी प्रेम बढ़ेगा दोस्तों पती पतनी एक दूसरे के भावना को शम्मान करें प्रेम समंदों में प्रगरता बनी रहेगी दामपद जिवन में समान जस बनाये रखें अपने व्यक्तिकत समस्यां को परिवारिक लोगों पर हावी ना होने दें दोस्तों आपके स्वास्त के बारे में देखा जाए तो अतधिक ठकान की वज़े से नस्व में खिंचाव और दर्द महसूस होगा योगा और वैवाम पर अधिक ध्यान दें आपके सरुरी तंदुरूस्त और फिट रहेंगे किसी किसी समय नाकार्त में विचार उद्पन होने से तनाव और ठकान महसूस होंगे अपनी हावी को भी निखारने में समय लगाएं अपने इंफ्यूस सिस्टम को मजबूत बनाए रखने में किसी भी परकार की लापरवाई ना करें वर्तमान बतावरण से अपना बचाव रखना जरूरी है अपने दिन चारे और खान पान के प्रती कोई भी लापरवाई ना बढ़ते हैं थोड़ी से सावधाने आपको स्वास्त और उड़ जवान रखेगी चल्वे दूस्टम बात क्लतब के उपाय के बारे में दोस्तों, मान लक्षमी का आशिरवात पाना चाते हैं या फिर आकस में धन प्राप्ती करना चाते हैं तो दोस्तों यह दिन शुवास नान के बाद वेदी विधान से पुजा करें साथी अकाक्षी नारियल आर्पित करें पुजा करने के बाद इसे पीले रंग के कपड़े में बांध लें और अपने पास रख लें इससे दोस्तों आप दिनवाद दिन तरक्की करते जाएंगे कमेंट बॉक्स में जैमा लक्षमी जडूर लिखें और वीडियो को लाइक से और जडूर करें धन्यवाद